मैं स्वारब कुमा दो टेकनिकल क्लासेस की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं आज हम लोग एंजिनियरिंग ग्राफिक्स में जो डाइगोनल स्कुल को स्टार्ट किये थे डाइगोनल स्केल के आज तीसरे प्लोबलम को मुलोग देखेंगे चलिए ग्रैटे05 की बीचगी दूरी आपको दिया है कितना है छोसो कीलो मेटर कितना आपको Sao कीलो मिटर दो रेल्य इस्ते की बीच की दूरी डी बराबर दिया हुआ है 600 किलोमेटर का रहा है इट इज रिपर्जेंटेड और रेल्वे मैप और इसको रिपर्जेंट किया जाता है रेल्वे मैप पे बाई 15 cm तो यहां पे आपका लेंथ आप ड्रोइंग कितना हो गया 15 cm एक्चुल था कितना एक्चु इसको प्रिक्त मतलब यहां पे आपको आरफ डारफ किलिए नहीं किया है आपको रिलेसंद दिया है तो यहां से आरफ आप बाहर कर सकते हैं आरफ इक्पल्टू क्या हो जाएगा लेंद आप ड्रोइंग बटे एक्चुल लेंट आप अप ऑब्जेक्त तो यहां से हम करेंगा दीके करें तू मेजर अप्टू आ सिंगल किलो मीटर सिंगल किलो मीटर तक का आपको डाइगोनल स्केल बनाना है मतलब रिलेशन बिट्विन थी उनिट्स बनाएंगे कैसे बनाएंगे तो यह मल्टिपल में लेकर यहां पर देखे आगे पढ़ेंगे तो और किलियर हो जाएगा कर आप फाइंड आरब आरब बाहर करना आरब तो हम लोग ऐसे भी निकालेंगे क्यों लेंट आप इसकेल के लिए आरब बहुत जरूरी है चलिए और मैक्सिम लेंट तो चलिए अगला कर रहा है कि एंड इंडिकेट अडिस्टेंस अब 346 किलोमीटर और आपको स्केल पर 346 किलोमीटर को सो करना है तो देखे सबसे पहले कि आरब को आप निकाल लीजिएगा लेंट आप ड्रोइंग और ए 300 equal के बना सकते हैं यह नहीं तो 400 तक का बना सकते हैं 500 क्याओं जो आपको सुभिदा हो वह मैक्सिमुम लेंद के जगा आप पूर्थ कर लिजिए का तो हम जुह है यहाँ पे 346 किलो मीटरा था हम 400 किलो मीटर तक काunuz के लिए तो मैक्सिमम लेंध के जया क्या यूज करेंगे 400 किलो मीटर आप कुछ भी कर सकते हैं 350 का लिए ज्यादा बेटर हो थो चलेशां तक कम बना लगे उसके बाद एक चीज और आपको यहाँ पर किलियर करना होगा कि रिलेशन कैसे बनाएंगे तो देखिए आपको सो क्या करना है 346 किलो मीटर और डाइगोनल है तो रिलेशन बेटूइन थ्री उनिट बनेगा तो हम लोग क्या करेंगे कि किलो मीटर को एक बा किलो मीटर का 10 के मल्टिपल में फिल सिंगल किलो मीटर तो रिलेशन बेटूइन थ्री उनिट्स हो गया तो चले इसका कल्कुलेशन को देखते हैं कोस्चन नोट किजिए इसके बाद आप लोग कल्कुलेशन को लोग देखेंगे उसके बाद फिर डाइगोनल स्केल करेंग से बस्ते स…! कर लिजिएं हम लोग कलकूलेशन से बन्य करकेंगे。 बनाख के बनाफ है आध आज जिए हम करेंगे तो आज से पहले यहां पर जो गीभान और उसको लिखेंगे तो ड्रोइंग सीट पर फोरुज पैंशल से मतलब तो यहां पे मेरा फोरच क्या होगा Black Marker होगा ठेक है और एचछी क्या होगा Green Marker होगा तो चलिए हम लोग क्या करेंगे फोरच पशेच से पुरा calculation क्येंशन क्लिर करेंगे तो सबसे पहले चाहाँ था आपको यहां पे length of drawing क्या था 15 cm तो यहां पे लिख लिख लिजेगा length of drawing 15 cm actual length of object क्या था तो actual length आपके कितना 600 km यही था चलिए यहां से आप आरप calculate कर लिजेगा आरप equal true क्या होगा length of drawing बटे क्या actual length of object ठेक है तो यहां से clear कर लिजेगा length of drawing कितना 15 cm क्योंकि 15 cm रही 600 km को 15 cm में रिपर्जेंट कर रहा था तो यहां पे 600 km हो जाएगा तो आरप unit less quantity unit same same कर लिजेए यहां पे 15 बटे 600 अब देखिए तो यहां पे सेंटी मीटर में किलो मीटर को सेंटी मीटर चेंज किजिए सबसे पहले 1000 से गुना करेंगे किस में आएगा मीटर में फिर 100 से गुना करेंगे किस में आएगा सेंटी मीटर में तो अब देखिए तो यहां से स्वल्व किजिए पंदरो चौग की साथ चालिस बार में 600 हो जाएगा तो यहने कि कितना आ गिया आएगा एक बटे चार पे कितना 0 हो जाएगा तीन दू पाँच एक छो जीरो पको दिख्णां तीन दू पांस एक छो जीरो हो जब चली सो आगये हम लोग किया करेंगे दिख लों कितना कंसीड़ किए तब 6 00 हम लोग कीलोमीटर कंसीड़ किए और हम लोग यहां से क्या लेंगेद दिख्यू निकाल कितना आया वन बटे फोर पे कितना सिक्स जीरो चलिए गुना मैक्समुम लेंद की जगह 400 किलो मीटर तो लेंद आप स्केल हम लोग किसमें कंसीडर करते हैं सेंटिमीटर में चेंज कर लिजिए एक बटे चार पे दचाई 6 0 चले गुना चार सो इसको फिर तीन से गुना करेंगे तीन जीरो कितना हो जागा मीटर में अब फिर एक सोस किरेंगे संटिमीटर में तो देखिए 6 0 आई यहां से 3 2 5 तो कितना यह 10.40 कितना यह 10 cm लेंट आप किलियर है इसको नौट कर लिए कल्कुलेशन को तो अब यहां से आपको लेंट आप से कलियर है तो हम लोग क्या करेंगे अब रेक्टेंगुलर ब्लॉक जो बनाएंगे उसमें लंबाई के जगह लेंट आप सेंटीमिटर यूज करे मुझे में मिलते हैं कितना आप को देखें अब लोग का प्ला से अफिटेंगलर ब्लॉक में आपे अनुट आप का लंबाई क्या रखेंगे लें थाप ईसकेल तो देखिए डाप्टिंग मसीन की मदब नोच है रेक्टेंगुलर ब्लॉक बनाएंग्या rectangular block में लंबाई के जगा length of scale कितना आया था 10 cm रख लेंगे चोड़ाई अपने मन से यहाँ पर consider करते हैं कितना लगबग 5 cm के बीच तो 5 cm ही हम लोग ले लेंगे तो चलिए लंबाई और चोड़ाई पता है तो आप यहाँ पर rectangular block बना सकते हैं यहाँ पर rectangular block complete किजिए उसके बाद अगला step क्या होगा इस rectangular block को लोग क्या करते हैं डिवाइड करते हैं कितना number of equal part में तो देखिए आपको जो 100 कराना था तो maximum कितना consider किए 400 km तो देखिए multiple of 100 के form में लेना है पहला यह नहीं तो देखिए कितना भाग में डिवाइड करेंगे maximum 400 multiple of 100 लेना है फोर number of equal part में डिवाइड करेंगे तो चली इस rectangular block को चार number of equal part में डिवाइड करने के लिए क्या करेंगे लोग पैरलल लाइन मेतड लगाएंगे तो पैरलल लाइन मेतड लगाने के पहले थ्रौस यहाँ पर आप dimensioning कर लिजेगा क्योंकि length of scale जो आप लिए य में बना लिजेगा और यहां पर लिख लिजेगा 10 cm क्योंकि length of scale जो लिए तम लोग लंबाई के बराबर चली तब लगा लिजे पैरलल लाइन मेतड इस rectangular block को कितना number of equal part में डिवाइड करेंगे चार number of equal part में तो पैरलल लाइन मेतड क्या कहता जीरो से number degree के बीच में लाइ drafting machine की मदद से last को last से मिला लिए देखिए किस प्रकार मिला यहां पर दिखा देते हैं आपको यह last से last मिला था यहां पर nut को कस लिजिएगा ठीक है उसके बाद परती है का आरक पे इसी के parallel line ड्रॉ किजिएगा तो automatic यह कितना number of equal part में four number of equal part में डिवाइड हो जाएगा को द और यहां से vertical upward direction में परतियक point पे चला जाईएगा तो यहां पे अगर चले जाईएगा तो यह rectangular block क्या हो जाएगा आपका divide हो जाएगा कितना number of equal part में जितना number of equal art लगाएगा पिर क्या करेंगे naming करेंगे 0,100,200,300 क्यों multiple of hundred में kilometer लिए kilometer multiple of hundred चले पहला relation तो दिखा लिए अब परतियक particular block यहां पे किसको सो कर रहा है 100 kilometer को अब हमको 10 के multiple में ले रहा है तो एक block को फिर कितना भाग में डिवाइड करेंगे 10 भाग में तो यहां पे फिर parallel line method लगा दीजिए और इसको तो दस number of equal arc से parallel line method से लगा लिए चलिए यहां पे दस को आरक लगाते हैं 12345678910 फिर यहां भी लाश्ट को लाश्ट से मिलाएंगे डाप्टिंग मसीन को लाश्ट को लाश्ट से मिला लेंगे सेट करके देखिए हम मिला लिए चलिए अब इसी के पारलल बिल्कुल हम लोग पड़ती है कार्ग पे लाइन डॉक करेंगे तो ओटोमेटिक यह ब्लॉक टेन नमबर ओफिक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगे पदिक्वाइड हो गया फिर क्या करते हैं हम लोग सिर लेना है अहत्छां अब डामी अभी अपको हो отп र मुप ए अ मनें डाइगॉनली कैसे मिलाते हैं पहला दो कोस्ट्र वस्चीन में ओर किलियर करायी थें यहां तो करा देते हैं मतलब 0 को वनको 1 को 2 वाला लाइन से 2 को 3 वाले लाइन से alternate diagonally मिलाना है तो चलिए तो 0, 0 को किस से 1 से तो चलिए आप लोग यहाँ पर मिला लिजेगा 0 था तो देखे 0 को किस से मिलाएंगे 1 से तो 0 मिल गया 1 से 1 किस से मिलेगा 2 से यहाँ पर यही चीज थोड़ा डिफरेंट होता है alternate diagonally मिलता है किस में diagonal scale में लेकिन plain scale में relation between 2 units जो दिखाते थे यहाँ पर direct हम लोग drafting machine को 0 पर set करके direct downward direction में आते थे लेकिन diagonal है यहाँ पर क्या होगा diagonally मिलेगा relation between 3 unit दिखाना है तो इसी वज़ा से alternate diagonally 0 को 1 से 1 को 2 से 2 को 3 से 3 को 4 से 4 को 5 से 5 को 6 से 6 को 7 से 7 को 8 से 8 को 9 से 9 को 10 से मिला लेना है जब यह alternate diagonally मिल जाएगा तो कि यहाँ पर क्या करना है naming कर लेना है यह भी किलोमीटर है multiple of 10 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 को दिखा तो यह भी क्या है किलोमीटर है multiple of 10 तो दिखा लिए चलिए 2 relation clear हो गया यहाँ पर यह परती है particular block किसको सो कर रहा है 10 किलोमीटर को अब single किलोमीटर में डिवाइड कर मैं तो एक block 10 किलोमीटर को सो कर रहा है तो उसको 10 भाग में डिवाइड कर ले तो परती है particular block किलोमीटर को सो करेगा तो फिर यहाँ पर parallel line method लगाएंगे लगा देंगे adapting machine को यहाँ पर क्या करेंगे 0's number degree बीच में draw करेंगे parallel line method लेंगे तो कितना अर्क considered करेंगे दस आर्क क्यों है क्यों क्योंकि दस भाग में डिवाइड करना है दू तीन चार पांच छो साथ आठ नो दस फिर देखेंगे आप adapting machine को लाश्ट से लाश्ट को मिला लेंगे लाश्ट को लाश्ट से मिला लिए फिर क्या करेंगे इसी के पारलल परती एक जगह परती एक आर्क पे लाइन राओ करेंगे तो अटोमेटिक यह क्या होगा दस नमबर आप इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिजिएगा उसके बाद अगला कि इस टेप क्या होता था-डैगोणल इसके मैं रखें यहां पर देखिए आप लोग यहां पर लोग सेट कर लेते थे लेंद्स और कि स्कील वाण ये रेक्टंगलर ब्लॉक में जो लंबाई वाडना ओता ठाब्र दूंच मेसीन को वहाँ पर सेट्ट करते थे अब परति एक और पर इस तरह लाइन कर लेते थे अब लोग्व कि कि अब लंबाई के परनल लाइन करेंगे में परतीए कारख पे लंबाई के परमला लॉइन करने ब्रीस म में थोड़ा से यहां पर दिख्कत हो थोड़ा सा परलल लगना चाहिए फिर एंड बना रहे हैं फिर भी आप लोग का तो एक दम हंडेट परसेंट आएगा परलल ठीक है मेरा इधर भी आजाए चलेगा थोड़ा से मीटी गया था इसलिए हम यहां पर थोड़ा सा लाइन दिखा रहे हैं खर को बात नहीं कि इंड्राप्टिंग मसीने में थोड़ा से एरर आने के वज़ा से ऐसा हो गया है कि चले जितना आरक है हर एक जगह क्या करें हम लोग पर लाइन से ड्राव करेंगे और यह जो लाइन पैरलल लेंगे किसके रेक्टेंगुलर ब्लॉक में लंबाई के पैरलल आरक है कि चलिए अब क्या करना है इसको भी करना है तो देखिए जीरो इदर चलेंगे क्या करेंगा सिंगल किलोमेटर को सो करेंगे आप लिख भी देते हैं किलोमेटर तो तो जीरो वन किलोमेटर टू थीरी फूर पाइप सिक्स सेबन एट नाइन तेन को दिकात तो यहां पर आपका डाइगोनल स्केल कंप्लीट हो गया लेकिन आपको सो कर रहा था है कि दिस्टेंस तीन सो चालिस किलोमेटर तो देखिए जीरो से इधर चलेंगे तो हंडेट के मल उसलेकं किलोमेटर को बताइगा इधर चलेंगे तो सिंगल किलोमेटर को बताइगा 346 क्लियों मिटर सो करना तो यह कितना दिश्टेंस हो यह 346 किलोमेटर तो यहां पर जो कुश्चन का रिक्वाइर्मेंट है पूरा होता है डियागोनल स्केल कर रहा था बनाने बना लिए फिर आरफ निकालने कर रहा था तो कल्कुलेशन में आरफ भी निकाल के दिखा दिए उसके बाद 346 किलोमेटर को सो करने का रहा था 346 किलोमेटर को सो भी कर दी तो आप लोग इसको नौट कर लीजिए यहां पर आपका का तीसरा नंबर को सेन क्लियर होता है अब मिलते हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में थैंक्यू फार वाचिंग आप लोग मारे चैनल को लाइक ता सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच से आरे करें